प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with pradeep में। दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं झारखंड राज्य से निकलने वाले पीजीटी और टीजीटी वैकेंसी के बारे में, जिसके बारे में आप लगातार इस बारे में जानकारी प्राप्त करना चाह रहे थे। आपको बता दें, एक एक करके सारी चीज़ों को हम बताने वाले हैं और साथ में लाइव प्रूफ आपको देने वाले हैं कि अगर आप अदर स्टेट के निवासी हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। लाइव प्रूफ आपको इसी वीडियो में हम दे करके दिखाएंगे। विदाउट किसी भी हेजिटेशन आप ऑफिशियल न्यूज़ के साथ इस बात को जान पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना वक्त गंवाए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। सबसे पहले अगर हम परीक्षा शुल्क की बात करें तो कितना बहुत तेज़ी के साथ चलेंगे। परीक्षा शुल्क सौ रुपये रखी गई है सामान्य और ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए। वहीं पे एससी और एसटी अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा शुल्क जो है पचास रुपये रखी गई है। ये आप ऊपर भी देख पाएंगे, सरकारी रिजल्ट पे इसके बारे में विवरण दिया गया। ये पदों का विवरण है। इन पदों के विवरण को आप अपनी अपनी जो योग्यता है उसके हिसाब से अपने विषयवार अपना देख सकते हैं। पूरा यहाँ पे अंकन कर दिया गया है। टीजीटी के लिए क्या आरक्षित हैं, क्या वैकेंसी है, वो सभी चीज़ें यहाँ पे दे दी गई हैं। अब आपको सबसे बड़ी चीज़ जो जाननी है वो ये जाननी है कि क्या आप फॉर्म कैसे भर सकते हैं। सबसे पहले पद हो गया, योग्यता आपकी सबकी दी गई है कि आपको बीएड किया होना चाहिए, अपने सब्जेक्ट के साथ पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। जैसे इसी की बात कर लेते हैं, कौन सा विषय है, संस्कृत विषय के साथ तो दिया गया है यहाँ पे देखिए, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से राज्य के सरकारी विद्यालय द्वारा टेन प्लस टू स्तर पर पढ़ाए जाने वाले विषय में से नियुक्त के लिए विषय में कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातकोत्तर तथा राष्ट्रीय स्तर पर संस्था द्वारा किसी भी संस्था द्वारा बीएड किया होना होना चाहिए आपको। ठीक है, तो बीएड आप होना चाहिए और साथ में अपने सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट होने चाहिए। ये सभी जानकारी यहाँ पे दी गई, आप इन्हें देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे, आसान है, कोई कठिन चीज़ यहाँ पे नहीं दी गई है। बाकी जो खेल कोटा वगैरह है वो सब दिया गया है। विषयवार आपके जो चीज़ें हैं उनको दिया गया। उम्र की अगर हम बात कर लें तो जो उम्र है वो आपके दी गई इक्कीस से चालीस वर्ष, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और उसके बाद अगर यहाँ पे पेपर की बात करें तो अलग-अलग प्रकार से आपका पेपर जो होगा वो होने वाला है। जो हम लोगों को आज सबसे बड़ी चीज़ जाननी थी वो यहाँ पे जानना है कि आखिरकार कैसे किसी दूसरे स्टेट वाले इसमें शामिल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। तो हम लाइव प्रूफ के लिए आपको ले चलते हैं तो सरकारी रिजल्ट पे। सरकारी रिजल्ट पे ले चलने से पहले ध्यान से मेरी बात को एक एक करके सुनिएगा। ये हम लोग आ गए, अच्छा सॉरी एक सेकंड रुक जाइए। ये हम लोग आ गए कहाँ पे, यहाँ पे आ गए हम लोग सरकारी रिजल्ट पे। और जैसे ही हम सरकारी रिजल्ट पे आए तो आपके सामने एक फॉर्म खुल करके आ रहा है। सरकारी रिजल्ट पे लेटेस्ट जॉब में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा एसएससी का। और यहाँ एसएससी जब आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिया गया है कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये फीस देनी है, एससी एसटी के लिए पचास रुपये फीस देनी है। ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म भरे जा रहे हैं। इक्कीस से चालीस वर्ष के लिए जो है आपकी आयु सूची रखी गई है। ठीक है, एक एक दो हज़ार बाईस से आपकी आयु की गणना की जाएगी।
इकतीस सौ बीस पद हैं टोटल, और जिसमें छियालीस सौ बयासी पद हैं वैकेंसी डिटेल, और यहाँ पे नौ सौ कुछ पद जो है बैकलॉग टीचर के हैं। ठीक, उसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं आगे, सभी सीट वाइज सब्जेक्ट वाइज दिया गया है। अब हम लोग पहुँचते हैं लाइव प्रूफ की तरफ। यहाँ पे हम आते हैं अप्लाई फॉर्म पे, और अप्लाई फॉर्म पे हमने किया तो हमारे सामने ऐसा एक फॉर्म खुल करके आ गया। उसके बाद हम लोग आएंगे इस कॉलम पे, और इस कॉलम पे हम आएंगे तो यहाँ पे हम करेंगे अप्लाई फॉर्म। अप्लाई फॉर्म करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज खुल करके आ रहा है, कह रहा है कि आप लैपटॉप या उसमें डेस्कटॉप वर्जन पे खोलिए, तो हम इसको डेस्कटॉप वर्जन पे कर लेंगे और डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिए। अब आपका फॉर्म खुल जाएगा। और जैसे ही फॉर्म खुला, अब देखें यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या लिखना है, सिलेक्ट द पोस्ट. मान लीजिए पोस्ट हमको लिखना था तो हमने पोस्ट सिलेक्ट कर लिया, सपोज करते हैं पीजीटी हिंदी से। ठीक, उसके बाद हमने सेलेक्ट किया, हम सपोज कर रहे हैं यहाँ पे कुछ रियल नहीं। हमसे पूछ रहा कि आप सिटीजन कहाँ के हैं, तो हमने कहा कि हम इंडियन के सिटीजन हैं, यस ये बात सही है। उसके बाद हमसे पूछ रहा है कि आपका अप्लीकेंट नाम क्या है। अप्लीकेंट नाम आप मान लीजिए जो हाई स्कूल की मार्कशीट में वो आपको देना है, लेकिन चूंकि हम एक ट्रायल कर रहे हैं तो हमने एक नाम लिख दिया, देव नाम लिख दिया, या हमने लिख दिया देव। ठीक, अब उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ। मान लीजिए हम कुछ भी डाल देते हैं डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पर हम इनको देव को जो है उन्नीस सौ कहाँ पे पैदा कराएं ताकि इक्कीस साल के हो जाएं, इन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में हम पैदा करा दे रहे हैं, सितंबर महीना होगा, ठीक है कोई बात नहीं, सितंबर महीना होगा, दो तारीख होगी, ठीक है, पैदा हो गए नौ तारीख को पैदा हो गए, ठीक सितंबर महीना में। इनके पिता का नाम, देव के पिता का नाम रख देते हैं राम रख देते हैं, इनके पिता का नाम राम हो गया। ठीक, इनके माता श्री का नाम हम रख देते हैं, मान लेते हैं सीता रख देते हैं, इनके माता श्री का नाम क्या हो गया, सीता हो गया। ठीक, उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं, पूछ रहा जेंडर क्या है, राम देव का जेंडर हम मेल बता देते हैं। ठीक, उसके बाद हम लोग आ जाते हैं मैरिटल स्टेज पे, तो ये कह देते हैं राम अभी कुंवारे हैं, इनकी शादी नहीं हुई, अनमैरिड हैं। ठीक है, अब पूछ रहा है, ये देखिए, are you a local residence of Jharkhand. अब मैं यहाँ पे करूँगा नो, चूँकि मैं दूसरे स्टेट से हूँ। और जैसे ही मैंने नो किया मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कह रहा है कि आपको candidate will be considered as the unreserved category, यानी आप जनरल में रहेंगे, आपको कोई भी कोटा नहीं मिलने वाला। लेकिन जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे दिया गया है कि क्या आपने झारखंड के, देखिए मेरी कह रहा है matriculation and intermediate for the affiliated school college institute situated within the geographical area of Jharkhand state. क्या आपने झारखंड झारखंड स्टेट में आने वाले किसी भी स्कूल कॉलेज से आपने इंटरमीडिएट और हाई स्कूल परीक्षा पास की है। तो मैं करूँगा नो, और जैसे मैं नो करूँगा, चूँकि मैं दूसरे स्टेट का हूँ, और जैसे मैंने यहाँ पे नो किया, तुरंत हमारे सामने लिख करके आ रहा you are not eligible as per the procedure, मतलब जो भी नियम कानून है उस नियम के हिसाब से आप एलिजिबल नहीं हैं। देख लीजिए, आप कह रहा है कि जो नियम कानून है उस नियम कानून के हिसाब से आप एलिजिबल नहीं हैं, यानी दूसरे स्टेट वाले फॉर्म को नहीं फिल कर पाएंगे। ये बात मैंने प्रूव करके आपको दिखा दी, आपको एकदम कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं, ये सिर्फ झारखंड वाले, झारखंड राज्य वाले ही फॉर्म को भर सकते हैं। तो जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।